भारत को दो में एक विकसित राष्ट्र बनाने के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमारे सामने पंच प्राणों की कल्पना रखी है। क्या है ये पंच प्राण? इसमें पहला है कि बड़े बड़े संकल्प लेना, दूसरा है कि दास्यता के विचारों से मुक्ति पाना, तीसरा है कि हमारी जो गौरवशाली विरासत है, ज्ञान परंपराएं हैं, उनको समझना, सीखना और प्रैक्टिस में लाना, फिर नागरिकों के कर्तव्य, और फिर ऐसी अलग-अलग बातें कही है। इन पंच प्राणों को प्रत्यक्ष में लाकर हम आने वाले 25-30 सालों में भारत को विकसित राष्ट्र बनाएंगे। लेकिन इसके लिए यह हमारी जो ज्ञान परंपरा है, यह जो हमारी विरासत है, इसके बारे में किसी को क्या पता है? नमस्कार, मैं professor Kshitij Patukle, Bhishma school of Indian knowledge system Pune से आपसे बात कर रहा हूं। आज हम बात करेंगे diploma in Indian knowledge system, मतलब D Ed in IKS education. देखिए, पूरे विश्व में गए हजारों लाखों सालों से जो अत्यंत प्राचीन है, नित्य प्रवाहित है और आज भी जीवित है, ऐसी एकमात्र सभ्यता यह भारतीय सभ्यता है, भारतीय सिविलाइजेशन है। इसका जो मूल आधार है वो भारतीय ज्ञान परंपरा है, भारतीय शिक्षा परंपरा है। लेकिन हमें उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। गए डेढ़ सौ, दो सौ साल का अंग्रेजों का राज रहा, बाकी जो अभी तो आप सब जानते हो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन ऐसी आज हालात है कि ये आधुनिक शिक्षा पद्धति ने हमें प्राचीन भारतीय ज्ञान के बारे में कुछ बताया ही नहीं। आने वाले भविष्य में Indian Knowledge System, भारतीय ज्ञान परंपरा की जिनको जानकारी है, उनके जो जानकार है, एक्सपर्ट है, स्कॉलर्स है, उनके लिए करियर की बहुत भारी अपॉर्चुनिटीज उपलब्ध रहेगी। सिर्फ भारत देश में नहीं, पूरा विश्व आज अजूबा बनकर देख रहे कि किस गति से आज भारत प्रगति कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि यह जो भारतीय ज्ञान परंपराओं का जो आविष्कार है वो पूरे विश्व को एक नई दिशा देगा। मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा कि आप यह diploma in Indian knowledge system D Ed in IKS इसको ज्वाइन कीजिए। आप किसी भी एज के हो, आप कोई भी काम करते हो, आपके लिए यह अभ्यासक्रम नई नई करियर की अपॉर्चुनिटीज उपलब्ध करा के देगा और भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए आपको एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए समर्थ बनाएगा। नमस्कार। एक महत्वपूर्ण बात, इन अभ्यासक्रमों के लिए ऑनलाइन क्लासेस होगी और उनकी रिकॉर्डिंग स्टूडेंट्स के लिए उपलब्ध की जाएगी।